Hello friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं barcode क्या होता है। किसी उत्पाद के बारे में आंकड़े या सूचना को लिखने का एक तरीका है। यह barcode किसी उत्पाद के बारे में पूरी जानकारी दिया गया होता है। Barcode के प्रकाशीय पाठकों की सहायता से पढ़ा जा सकता है, जिन्हें barcode पाठक भी कहते हैं। Barcode मुख्य रूप से दो भागों में बांटे जा सकते हैं। रेखाकार barcode. वन डी barcode का प्रयोग साधारण उत्पादों जैसे साबुन, पेन और मोबाइल इत्यादि में किया जाता है, जबकि टू डी barcode को आपने जबकि टू डी barcode को आपने पेटीएम ऐप में देखा होगा। द्विबिंबीय barcode. टू barcode में वन डी की तुलना में ज़्यादा डाटा भरा भरा जा सकता है। यदि टू डी barcode में कोई काट छाट हो जाती है तो भी scanner की मदद से कोड को पढ़ा जा सकता है, जबकि वन डी में ऐसा संभव नहीं होता है। Barcode काम कैसे करता है? जब barcode को पढ़ने के लिए लेजर रीडर की सहायता से लाइट डाली जाती है। यदि किसी कॉलम में लाल रंग की लाइट जलती है तो barcode reader उस कॉलम को ज़ीरो पढ़ता है। Barcode में सबसे दाईं ओर लिखा गया ज़ीरो बताता है कि यह उत्पाद किस प्रकार का है। यदि इस जगह पर दो लिखा होता है तो इसका मतलब होता है कि उत्पाद या तो खाना है या मांस है। यदि तीन लिखा हो तो इसका मतलब होता है कि उत्पाद फार्मेसी का है। सबसे बाईं ओर लिखे दो अंक ज़ीरो और पाँच बताते हैं कि उत्पाद किस देश का, किस देश में बना है। Barcode के दाईं ओर दिए गए अंतिम अंक सात एक चेक संख्या है। Barcode का इतिहास। Barcode का आविष्कार 1948 में ड्रेक्सेल यूनिवर्सिटी के दो छात्रों नॉर्मन जे वुडलैंड और बर्नार्ड सिल्वर ने मिलकर किया था। उन्नीस सौ बावन में वुडलैंड और सिल्वर को एक पेटेंट प्राप्त हुआ था। 1960 डेविड कॉलिंस ने रेलगाड़ियों पर नज़र रखने के लिए एक प्रणाली विकसित की जिसमें पहली बार barcode का इस्तेमाल किया गया था। 1974 में ओहियो के ट्रॉय मार्स के सुपरमार्केट में पहला यूपीएस scanner लगाया गया। 26 जून 1974 को दुनिया में पहला barcode स्कैन किया गया। Barcode के मुख्य रूप से पांच हिस्से होते हैं: white zone, start zone, character, data character, stock character. Barcode scanner के पार्ट्स। Barcode scanner के तीन मुख्य कंपोनेंट होते हैं। Scanner, यह barcode को स्कैन करने का काम करता है। डिकोडर, यह scanner द्वारा स्कैन किए गए barcode को लेटर या नंबर में बदल देता है या डिकोड कर देता है। वायर केबल, वायर की मदद से barcode scanner अपने कंप्यूटर से जुड़ा होता है। स्कैन और रिकॉर्ड करने के बाद यह सभी जानकारी को कंप्यूटर को स्क्रीन पर दिखा देता है। Barcode scanner के प्रकार: pen one scanner, slot scanner, laser scanner, CCD का scanner, image scanner. Barcode का उपयोग: fast checkout, internet banking with phone, Business tracking, library management, inventory control and management, ticket verification, food tracking, gaming industry, safe communication, biometric. Barcode के फ़ायदे। Barcode के इस्तेमाल से प्रोडक्ट यूनिक हो जाता है। इसकी वजह से कंप्यूटर सिस्टम को प्रोडक्ट पहचानने में आसानी होती है। Barcode से समय बच जाता है। इसकी मदद से हम उस प्रोडक्ट की पूरी कंपनी के बारे में जान सकते हैं। Barcode के नुकसान। इसमें ज़्यादा इंफॉर्मेशन स्टोर नहीं किया जा सकता। Barcode थोड़ा सा भी ख़राब हो जाता है तो उसके स्कैनर उसे रीड नहीं कर पाता है। इसको हम किसी भी एंगल या 360 डिग्री में स्कैन नहीं कर सकते। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करें और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.